अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to my YouTube channel electronic devices analysis. So guys, जैसे कि हमने पिछले दो लेक्चर्स में देखा कि हमने कैसे बाइनरी नंबर्स को बीसीडी और एक्सेस थ्री कोड में कन्वर्ट किया और ये देखा कि हमने कैसे उनकी एडिशन और सब्ट्रैक्शन की और मुख्तलिफ सोल्यूशंस निकाले। तो आज हम एक नया टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जो कि gray code के मुतालिक है, जिसमें हम देखेंगे कि हम कैसे बाइनरी नंबर्स को gray code में कन्वर्ट कर सकते हैं। So guys, first of all first point है कि इसको फ्रैंक ग्रे एक साइंटिस्ट है, उन्होंने डेवलप किया था, जिनके नाम पर इसका नाम gray code रखा गया। Second one is this gray code is four bit code. Four bit code का मतलब ये होता है कि हर एक नंबर को अगर हम gray code में कन्वर्ट करेंगे तो वो फोर बिट्स में रिप्रेजेंट होगा, ठीक है। यानी अगर फिफ्टीन को हम रिप्रेजेंट करेंगे तो वन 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 वन, ठीक है, ये तो बाइनरी में है, लेकिन अगर हम इसको ग्रे में कन्वर्ट करेंगे तो वो भी फोर बिट्स में ही होगा। अब थर्ड पॉइंट हमारे पास error correction purposes. Gray code हमारा एरर करेक्शन के लिए यूज़ होता है। जैसे कि हम कोई भी डिजिटल कम्युनिकेशन हम इस्तेमाल करते हैं आजकल, तो डिजिटल कम्युनिकेशन में क्या होता है कि हम पहले एरर को डिटेक्ट करते हैं, लेकिन हम जब एरर को करेक्ट करते हैं, एरर को डिटेक्ट करने बाद जब एरर करेक्शन की बारी होती है तो हम उसके लिए ग्रे कोड्स का ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं। So guys, move to our first topic. Binary number हम लेते हैं कोई भी और उसको हम gray code में कन्वर्ट करते हैं। यहाँ पर मैं एक बाइनरी नंबर ले रहा हूँ, ठीक है, ये मेरे पास कोई भी एक बाइनरी नंबर है। अब हमने इसको gray code में कन्वर्ट करना है, तो ये कैसे होगा, जो फर्स्ट नंबर होगा हमारे पास इसको वैसे ही हमने लिख देना है नीचे, ठीक है। अब हमने क्या करना है, जो फर्स्ट नंबर और सेकंड नंबर इन दोनों की हमने कर देनी है एडिशन। वन और जीरो ऐड होंगे तो वन और जीरो वन होता है, ठीक है, तो यहाँ पर वन आ जाएगा, ठीक है। अब फर्स्ट और सेकंड की एडिशन की थी, अब सेकंड और थर्ड की एडिशन करनी है। जीरो प्लस वन इज़ वन, ठीक है। आप थर्ड और फोर्थ की करें, one plus one is zero with one carry, ठीक है। जो वन कैरी होगा वो हमने उसको डिस्कार्ड कर देना है, ठीक है। One plus one is zero with one carry, तो उसको डिस्कार्ड कर दिया। One plus zero is one, zero plus one is one, one plus one is zero with one carry, तो वन डिस्कार्ड हो गया, जीरो लिख दिया। अब one plus zero is one, zero plus one is one, one plus one is zero, ठीक है। अब and one plus one is zero. तो ये हमारे पास जो नंबर आया ये हमारा आ गया है बाइनरी में, ये हमारे पास आ गया है ग्रे में, ये हमारे पास जो नंबर था ये था हमारा बाइनरी में, ठीक है। लेकिन हमारे पास कुछ एग्जांपल्स ऐसी भी होती हैं जहाँ पर हमें डेसिमल नंबर गिवन होता है। यहाँ पर हमें एक डेसिमल नंबर गिवन है सेवन एट फाइव टू, ठीक है, ये एक डेसिमल नंबर है। अब हमने इसको अगर ग्रे में कन्वर्ट करना हो तो हम कैसे करेंगे, तो हमने क्या करना होता है, इस डेसिमल नंबर को हम या तो बीसीडी या बाइनरी से, अब इसको बाइनरी नंबर में कन्वर्ट करेंगे, फिर इसको ग्रे में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब सेवन को फोर बिट के लिए था, gray code जो है फोर बिट में होता है, ठीक है, तो सेवन को हम फोर बिट्स में लिखेंगे, तो सेवन का इक्विवेलेंट बाइनरी में क्या होता है, zero one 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 four bits में। एट का क्या होता है, one zero zero zero, five का जीरो वन जीरो वन, टू का जीरो जीरो वन जीरो।
ठीक है। अब हमने इस नंबर को ग्रे में कन्वर्ट कर देना है, तो सिंपल वही तरीका, अब ज़ीरो को नीचे ले आए, इस ज़ीरो में वन ऐड करें, zero plus one is one, one plus one is zero with one carry zero discard, ठीक है, वन डिस्कार्ड हो गया तो वन प्लस वन इज़ ज़ीरो, ठीक है। अब one plus one is zero, one plus zero is one, zero plus zero is zero, zero plus zero is zero, zero plus zero is zero, zero plus one is one, one plus zero is one, zero plus one is one, ठीक है, one plus zero is one, zero plus zero is zero, zero plus one is one, one plus zero is one. तो ये हमारे पास बाइनरी नंबर था, ये हमारे पास डेसिमल नंबर था, और ये इनका आ गया है हमारे पास ग्रे इक्विवेलेंट। तो ये हमारे पास एक सिंपल सा टॉपिक है कि हमारे पास कोई भी एक नंबर अगर हमें डेसिमल में या बाइनरी में गिवन होता है तो हमने कैसे उनको ग्रे इक्विवेलेंट में कन्वर्ट करना है। तो ये एक सिंपल सा टॉपिक था। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।